Hey guys, welcome back to my channel creatively yours और आज हम दिवाली का जो वेस्ट है उससे क्राफ्ट करेंगे तो हमने उसके लिए फुल जड़ी के जले हुए दो वायर्स ले लिये हैं जिने हमने ग्रीन टेप जो होता है उससे कवर कर लिया है अगर आपके पास ये वायर नहीं है तो आप कोई भी किसी भी टाइप का वायर यूज़ कर सकते हैं आप चाहे तो ये पुराने हैंगल्स होते हैं वायर वाले उनको यूज़ कर सकते हैं या फिर मार्केट से भी आप परचेस कर सकते हैं बस एक चीज़ को आपको धिहान रखना है कि ये wire थोड़े soft हो बहुत ज़ादा hard wire लेने से हम जब इसको twist करना चाहेंगे तो ये twist नहीं होगा अगर आपके पास green tape नहीं है तो आप कोई भी dark color का cello tape यूज़ कर सकते है दूसरी चीज़ ये form sheet है ये बच्चो के craft का waste था जिसको हमने use किया है अगर आपके पास ऐसा कुछ नहीं है तो आप market से purchase कर सकते हैं ये market में hardly 3-4 रुपे में मिल जाती है हमने try किया था कि हम waste का ही use करें इसलिए हमने market से नई form sheet यूज़ परचेस नहीं की थी इस पे हमने one by one inches के blocks बना लिये हैं जिनको हम आगे चलके cut कर लेंगे हमने सारे pieces में try किया कि हम जादा से जादा pieces निकाल सकें जिससे इस form sheet को हम use कर पाएं इस तरीके से हमने इसके छोटे छोटे pieces कर लिये हैं जो कि जिनका सभी का size one by one inches का है अगर आप इससे जादा inches के ये blocks कट करेंगे तो जो आपके floss आगे जो हम बनाने वाले हैं वो काफी बड़े होंगे इसलिए वो अच्छे भी नहीं लगेंगे इस तरीके से अगर आपको glitter sheet पसंद नहीं है तो जो plain sheets आती हैं आप उनका use कर सकते हैं बस अब हम इसे flower के shape में cut कर लेंगे सारी leaves के साथ हमें यही process follow करना है और अब हिनकी बीच में हम एक hole बना लेंगे आप चाहें तो scissor से बना ले या जिस तरीके से हमने थोड़ी pressure से ने push किया है wire के अंदर आप इस तरीके से भी कर सकते हैं हमने एक wire में around 9 leaves को insert किया है क्योंकि हमारा wire छोटा था और फिर हमने फ्लास बनाना शुरू कर दिया है फ्लास यह सारी glue गन से ही stick हो पाएंगे क्योंकि हम चाहते हैं कि हमारा जो flower है वह बहुत जल्दी stick हो जाए तो अगर आप कोई favicol वगरा कोई ऐसा glue use करेंगे तो वह अभी इस समय काम नहीं आ पाएगा तो make sure आपके पास glue gun या कोई ऐसा adhesive होना चाहिए जिसकी stick करने का power अच्छा हो इस तरीके से हमने यह सारे के सारे leaves को paste कर लिया है अब हम दूसरे wire में भी यही चीज़ करेंगे अगर आपको colorful flower pot बनाना है तो आप colorful sheets ले सकते हैं अगर आपके पास घर में इस तरीके की form sheets available हैं जो कि बच्चों के craft में से बच जाती है तो आप उनको use कर लेजिए या अगर आप कोई specific color का बनाना चाहते हैं तो आप market से वैसा कुछ purchase कर सकते हैं और यह बनकर ready हो चुकी है आपको इनने थोड़ा सा glue gun लगाने के बाद थोड़ा थोड़ा hold करना पड़ेगा बाद में हम इनके tips पे thermacol की balls paste कर देंगे पिंक form sheet का use किया है यह हमने market से purchase की थी आप भी इसी तरह different different color की form sheet से flask बना सकते हैं अब हमने इने flower pot में fix कर दिया है आप देख के बताईए कि यह कैसा लग रहा है बहुत ही प्यारा लग रहा है आपको भी अच्छा लगा हो तो जरूर लाइक कीजिए शेर कीजिए चैनल को subscribe नहीं किया है तो प्लीज चैनल को subscribe कीजिए और बताईए कि यह आपको कैसा लग thanks so much for watching bye bye take care